हेलो गाइस, मैं आपका फ्रेंड, दोस्त, भाई, educator of economics Love Kaushik. आज इलेवेंथ क्लास की Micro Economics में कंटिन्यूएशन में वीडियो चलते चलते इससे पहले प्रोडक्शन फंक्शन की बनाई थी और आज कॉस्ट वाला चैप्टर लेकर आ रहा हूँ। Micro Economics में बहुत ज़्यादा धुआंधार चैप्टर है ये, ठीक है, अच्छे से समझेंगे। इस चैप्टर को समझने के लिए हम लोग अपने आप को प्रोड्यूसर मानेंगे, हम एक फैक्ट्री के मैन्युफैक्चरर हैं ये मानेंगे। कोई भी सामान अगर हम बनाते हैं तो उस सामान को बनाने के लिए खर्चा करना पड़ता है, बस वो जो खर्चा है ना गाइस, वही कॉस्ट होता है। असलियत में अगर बताऊं, सपोज करो हम एक कार बना रहे हैं, तो कार बनाने के लिए हमने जो भी खर्चा किया, टायर खरीदे हैं, उसके लिए मेटल खरीदा है, बॉडी भी बनाई है, और जो दूसरा जो भी खर्चा किया है वो सब खर्चे ही कॉस्ट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपकी एक पेन बनाने की फैक्ट्री है, आपने पेन पाँच रुपये का बनाया, मार्केट में उसको दस रुपये का बेच दिया, तो जो दस रुपये का तुम बेचते हो वो प्राइस होता है। पाँच रुपये तुमने खर्च किए हैं उसको बनाने में, उसको बनाने में तुमने रॉ मटेरियल लगाया है, उसको बनाने में काफ़ी सारे खर्चे किए हैं, वो सब खर्चे कॉस्ट है। कंपनी जो भी पैसा खर्च रही है, लाइक रॉ मटेरियल कंपनी खरीदती है, वो भी कॉस्ट है। कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देती है गाइस, ये भी कॉस्ट है। कंपनी बहुत सारे बिल पे करती है, टेलीफोन का बिल पे करती है, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करती है, वाटर बिल पे करती है, एटसेट्रा, बहुत सारे बिल पे करती है, ये सब कॉस्ट है। तो यहां से एक कॉस्ट का नजरिया तुम्हारे दिमाग में होना चाहिए कि खर्चों की ही बात होने वाली है। तो बेसिकली कॉस्ट का अगर कोई मीनिंग बोले क्या होता है, तो भैया किसी भी कमोडिटी के प्रोडक्शन पे जितना भी खर्चा किया है वो सब कॉस्ट होता है। साफ साफ शब्दों में लाइन भी लिख दी है, ठीक है, पढ़ लो meaning of cost. Cost refers to the money expenditure incurred in the production of a commodity. Incurred का मतलब यहां पर जो लगा है उसके प्रोडक्शन में, तो ये डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। अब देखिए गाइस, बहुत सारे एग्जाम्पल यहां पर पढ़ने जरूरी हैं क्योंकि एग्जाम्पल से ही आइडेंटिफाई करना आ जाता है। अब यहां पर तुम्हें कुछ खर्चे की लिस्ट दिखाई दे रही है, रेंट भी है, इंटरेस्ट भी है, depreciation, licence fee, salary, telephone bill, raw material खरीद लिया, टैक्स दे दिया, बहुत सारी चीजें खर्चा करती रहती है कंपनी, ये सब कॉस्ट है। बट इसकी एक क्लासिफिकेशन है गाइस। देखो, कंपनी जिस भी कमोडिटी का प्रोडक्शन करती है, कोई भी फर्म हो, प्रोडक्शन जब वो बढ़ाने की कोशिश करती है तो कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो उसको बढ़ाने पड़ जाते हैं। जैसे कि ये जो लिस्ट ऑफ एक्सपेंडिचर है, मैं बात करूं, अगर कंपनी जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रही है उसका स्केल, उसकी क्वांटिटी को बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करना चाहती है, तो अब उसको रॉ मटेरियल ज्यादा खरीदना पड़ेगा, ठीक है। अब ज्यादा प्रोडक्शन के ऊपर सरकार ज्यादा टैक्स मांगेगी उससे, तो वो भी कंपनी का खर्चा हो गया। Excise duty tax on production को बोलते हैं। आजकल जीएसटी भी चल रहा है, तो ये टाइप ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स ही है, ठीक है। वो अपने वर्कर्स को वेजेस ज्यादा पे करेगी, ज्यादा प्रोडक्शन है, ज्यादा वर्कर्स चाहिए तो ज्यादा वेजेस खर्च करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे खर्चे हैं जो मैंने अंडरलाइन किए हैं, कंपनी प्रोडक्शन बढ़ाएगी तो उसको ये खर्चे ज्यादा करने पड़ेंगे। वाइस वर्सा भी पॉसिबल है, अगर कंपनी चाहती है कि प्रोडक्शन पहले से कम हो जाए, जैसे कि अभी लॉकडाउन का फेज जो चल रहा था उसमें काफ़ी कंपनीज ने अपना प्रोडक्शन कम किया है या बंद किया है, तो उनको अब कम लेबर वर्कर्स की ज़रूरत थी, उनको कम रॉ मटेरियल की ज़रूरत थी, तो उनके खर्चे भी उसी हिसाब से कम हो गए। लेकिन ये जो खर्चों की लिस्ट है गाइस, ये थोड़ी स्पेशल है। स्पेशल इस तरीके से है, ये खर्चे कहते हैं कि कंपनी प्रोडक्शन चाहे ज्यादा करे या कम करे, हमें तो होना ही होना है। यानी देखो, आप चाहे 5000 पेन बनाओ चाहे 5 लाख पेन का प्रोडक्शन करो, ये रेंट तो जाएगा ही जाएगा। यानी रेंट का लेना देना किसी प्रोडक्शन की क्वांटिटी से नहीं है, ठीक है। अगर कोई कैपिटल या लोन लिया है कंपनी ने, उसके ऊपर इंटरेस्ट पे जो करना है, तो ये इंटरेस्ट बोलता है चाहे तुम प्रोडक्शन करो या ना करो, ये वाला खर्चा तो करना ही पड़ेगा। तुमने कोई मशीन खरीद के रख ली और लॉकडाउन में हो गई फैक्ट्री बंद, तो भैया मशीन की जो वैल्यू कम होती है उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं। तो चाहे तुम प्रोडक्शन ज्यादा करो या कम करो, मशीन तो डेप्रिशिएट होगी ही होगी, ठीक है। आपने अपनी फैक्ट्री को चलाने के लिए लाइसेंस लिया था, क्रैकर्स बनाने के लिए लाइसेंस की जरूरत होती है, कुछ फार्मास्यूटिकल दवाइयों में लाइसेंस की जरूरत होती है, ठीक है, बहुत सारे केमिकल्स में, मेडिसिन वगैरह चीज़ों में लाइसेंस की जरूरत होती है। तो एक फैक्ट्री के लिए लाइसेंस चाहिए होता है। अब फैक्ट्री प्रोडक्शन करे या ना करे, लाइसेंस को खरीदने की जो फीस देनी पड़ी है वो तो जाएगी ही जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब ये थोड़ा स्पेशल टाइप ऑफ एक्सपेंडिचर देखो, इसको डिस्कस करने से पहले कुछ बात सुनो। फैक्ट्री में या कंपनी में जो भी एम्प्लॉइज काम करते हैं उनकी दो कैटेगरी हम डिवाइड कर सकते हैं। एक होते हैं परमानेंट एम्प्लॉइज, दूसरे होते हैं टेम्परेरी या कैजुअल वर्कर्स आप बोल सकते हो। परमानेंट एम्प्लॉइज वो होते हैं जिनके पास जॉब सिक्योरिटी है, उनको यकीन है कि कंपनी काम करे या ना करे, हमारी सैलरी तो मिलेगी मिलेगी, हमें नौकरी से नहीं निकाला जाएगा। उसके अपोजिट कुछ कैजुअल वर्कर्स होते हैं टेम्परेरी, उनको यह कहकर काम पे रखा जाता है कि तुम जितना ज्यादा काम करोगे, जितना ज्यादा प्रोडक्शन करोगे, तुम्हारी तनख्वाह उतनी ज्यादा होगी, डेली वेज वर्कर टाइप। जितना कम काम करोगे तुम्हारी तनख्वाह या सैलरी उतनी कम हो जाएगी। तो गाइस यहां पर मैंने जो लिखा है salary to permanent staff, company production ज्यादा करे कम करे कोई लेन देन नहीं है, परमानेंट स्टाफ की सैलरी जाएगी ही जाएगी, ठीक है। इसके अपोजिट इस साइड पर लिखा था वेजेस टू टेम्परेरी वर्कर्स। अब इनके साथ क्या है ना, इनके साथ गड़बड़ी हो सकती है। बेचारा आज तबीयत खराब थी, काम पे नहीं आया, नहीं आया काम पे तो सैलरी कट गई, ठीक है। इनके साथ ऐसा नहीं होगा, ठीक है, ये परमानेंट स्टाफ है, ठीक है। उसके अपोजिट एक मिनिमम टेलीफोन बिल होता है। अभी तो देखो तुम आ, नया जमाना है, थोड़ा फील करने का कम समय है, प्रीपेड कनेक्शंस लोगों पे ज्यादा होते हैं। जनरली कंपनीज वगैरह के पास बिल वाला पोस्टपेड कनेक्शन होता है, इसमें क्या होता है कि तुम फोन करो या ना करो, एक मिनिमम बिल तो आएगा ही आएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक फोन है, ये बिल वाला आ, मतलब पोस्टपेड कनेक्शन है, कंपनी बोलती है सौ रुपये इसके मिनिमम चार्जेस है सर, अगर आप फोन करो या ना करो, मैसेज करो या ना करो, सौ रुपये तो बिल आएगा ही आएगा। तो वो मिनिमम टेलीफोन बिल है। ये भी कहता है कि कंपनी प्रोडक्शन करे या ना करे, लॉकडाउन में बंद हो या ना हो, ये बिल तो कंपनी को पे करना ही पड़ेगा। उसके opposite telephone bill beyond minimum charges, यानी इसको छोड़कर जितनी ज्यादा कॉल करोगे उतने ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे, तो वो ये वाला बिल होता है। आजकल तो अनलिमिटेड फ्री व्री चल रहा है जो भी, लेकिन ये समझना भी जरूरी है। तो गाइस ये कुछ ऐसे खर्चे हैं कंपनी के जिनका आउटपुट यानी प्रोडक्शन से कोई लेन देन नहीं है। ये वाले कंपनी के कुछ ऐसे खर्चे हैं यानी ऐसी कॉस्ट है जो कहती है कंपनी अगर प्रोडक्शन बढ़ाएगी तो हम भी बढ़ जाएंगे, कंपनी अगर प्रोडक्शन कम करेगी तो हम भी कम हो जाएंगे। तो गाइस ये वाले जो खर्चे हैं इनको बोलते हैं variable cost. Variable cost, variable का मतलब वही चीजें जो बदलती रहे, वेरी करती रहे, चेंजेबल। ओके, प्रोडक्शन के साथ साथ ये चेंज होती है। और जो ये सब खर्चे थे, ये सब कॉस्ट थी, इसको बोलते हैं फिक्स्ड कॉस्ट। तो ये वो कॉस्ट है जो नहीं बदलेगी प्रोडक्शन के साथ। वैसे नॉर्मली आपको बता दूं, प्रोडक्शन फंक्शन वाला जब चैप्टर पढ़ा था तो जो भी फिक्स्ड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर खर्चा किया जाता है वो फिक्स्ड कॉस्ट होता है, जो वेरिएबल फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर खर्चा किया जाता है वो वेरिएबल कॉस्ट होता है। ठीक है, अब एक और छोटा अच्छा सा एग्जांपल लेने की कोशिश करते हैं। अब अमाउंट कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, इसको मैं आ, हम्म, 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 चलो चलो काम बन गया हमारा। देखो मैं मानता हूं कि एक लाइव एग्जांपल में कि दस रुपए का कंपनी ने रेंट पे किया है, इंटरेस्ट भी दस रुपए का पे कर दिया, मशीन पे भी डेप्रिसिएशन दस रुपए का हुआ है, दस रुपए की लाइसेंस फीस, दस रुपए की सैलरी, दस रुपए का मिनिमम टेलीफोन बिल। तो टोटल कंपनी ने फिक्स्ड कॉस्ट पे खर्चा कितना किया, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, sixty rupees company as a fixed cost खर्च कर चुकी है। ठीक है, कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं, वहीं तक जाना जहां तक लेकर जा रहा हूं। उसके अपोजिट वेरिएबल कॉस्ट में मान लो five rupees raw material purchase किया, फाइव का ये वाला टैक्स, फाइव का जीएसटी वाला टैक्स, फाइव की टेम्परेरी वेजेस चली गई, चलो फाइव का ये बिल हो गया, तो पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, twenty five rupees variable cost है गाइस। तो यहां पर एक नई टर्मिनोलॉजी आपके सामने आएगी जो जाननी बहुत जरूरी है, वो ये है, अगर हम सारे फिक्स्ड खर्चों को टोटल कर दें, जैसे कि सारे फिक्स्ड खर्चे टोटल साठ रुपए हैं, तो इसको स्पेशली टोटल फिक्स्ड कॉस्ट बोला जाएगा, टीएफसी शॉर्ट में टोटल फिक्स्ड कॉस्ट बोला जाएगा। और यहां पर अगर वेरिएबल खर्चों का टोटल किया जाए तो इसको टोटल वेरिएबल कॉस्ट बोला जाएगा। तो ये टीवीसी और टीएफसी ये दोनों वर्ड बहुत घूमेंगे इस चैप्टर में, बहुत घूमेंगे। ऑन द अपोजिट साइड अगर बताऊं कि फर्म ने टोटल खर्चा कितना किया, तो फिक्स वाला साठ है, वेरिएबल वाला पच्चीस है, तो साठ और पच्चीस यहां लिख रहा हूं देखो पचासी है।
तो गाइज ये जो 85 है this is your total cost. Short में लिख दिया टोटल कॉस्ट, शॉर्ट में लिखना यहां पर इस चैप्टर में अलाउड है। तो यहां से एक फॉर्मूला हम बना सकते हैं। देखिए टोटल कॉस्ट होता है total fixed cost plus total variable cost. जैसे कि पिछले एग्जांपल में sixty rupees total fixed cost था और twenty five rupees total variable cost था, तो यहां पर टोटल कॉस्ट ही हो गया 85। तो ये फॉर्मूला गाइस ध्यान रखना है हम लोगों को जब भी हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके बेसिस पे टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में थोड़ी और इंपॉर्टेंट जानकारी ले लेते हैं। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट यानी वो 60 रुपए का खर्चा, ये कहता है चाहे तो आउटपुट, ये मैंने शॉर्ट में आउटपुट लिखा है इसे ओटी, आउटपुट बढ़ा लो या आप आउटपुट को कम कर लो, 60 रुपए खर्च हुए थे तो 60 रुपए ही माने जाएंगे, यानी प्रोडक्शन से इसका कोई रिलेशनशिप नहीं है। तो हम बोल देते हैं कि ये जो टीएफसी है ये अमाउंट हमेशा सेम रहता है, कांस्टेंट रहता है, अनचेंज्ड रहता है शॉर्ट रन में, क्योंकि शॉर्ट रन में ही फिक्स्ड फैक्टर्स होते हैं ना, ठीक है, सेम रहता है। तो इसलिए टोटल फिक्स्ड कॉस्ट का कर्व बनाना आना चाहिए, इसका डायग्राम बनाना आना चाहिए। ये लाइन यहां पर वाई एक्सिस पे टीएफसी शो कर रही है और एक्स एक्सिस पे आउटपुट शो कर रही है। तो टीएफसी कर्व सिंपल साधारण line parallel to X axis जाएगी। ये ये कह रही है मैं तो सेम हूं, कांस्टेंट हूं, इतना बना देना कहानी हो जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद कुछ और समझने की अगर बात हो तो उसको थोड़ा और देखो, टीएफसी के बारे में और क्या कहा जा सकता है। ये कहा जा सकता है नीचे आउटपुट लिखा है, ये कोई क्वांटिटी यहां पर, तो यहां पर टीएफसी इतनी मान लो 10 रुपए खर्च हो रही है, 60 रुपए ही मानो इसको, 60 रुपए खर्च हो रही है। हम प्रोडक्शन बढ़ा लेते हैं Q1 तक तो भी ये 60 रुपए खर्च हो रही है। हम प्रोडक्शन और बढ़ा लेते हैं Q2 तक तो भी ये 60 रुपए खर्च हो रही है। यानी प्रोडक्शन को तुम बढ़ाते जाओ या इसके पीछे बैक भी कर सकते हो, 60 रुपए ही खर्चा आएगा। तो TFC always remains constant in the short run, basically ये शॉर्ट रन में ही इसकी एग्जिस्टेंस है, ठीक है। Next guys TVC, total variable cost. Total variable cost ये बोलती है कि अगर आउटपुट इंक्रीज करोगे तो वेरिएबल कॉस्ट को बढ़ाना पड़ेगा। यानी अगर आप चाहते हो 5000 पेन से 5 लाख पेन बनाना तो पहले से ज्यादा आपको रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा, पहले से ज्यादा एम्प्लॉइज चाहिए होंगे, पहले से ज्यादा बिजली का बिल, पानी का बिल, फोन का बिल आ सकता है। तो आउटपुट के बढ़ने से टीवीसी बढ़ती है और आउटपुट के कम होने से टोटल वेरिएबल कॉस्ट कम हो जाती है। देखो इसकी शेप आउटपुट के साथ साथ बढ़ जाएगी। नॉर्मली तो ऐसा लगता है कि मैं यहां पर टीवीसी लिखूं और एक्स एक्सिस पर आउटपुट लिखूं तो टीवीसी कर्व ऐसा होना चाहिए, upward sloping. Upward sloping curve ये बताते हैं कि मान लो क्वांटिटी इतनी है और कॉस्ट इतनी है, ठीक है, क्वांटिटी बढ़ाओगे तो कॉस्ट बढ़ जाएगी, बिल्कुल सही बोल रही है। लेकिन यहां पर हमें शॉर्ट रन के अंदर ये कॉस्ट को स्टडी करना है, तो प्रोडक्शन फंक्शन का लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन एक रीजन है जो बोलता है कि total variable cost upward sloping तो होती है, लेकिन शुरू में ये डिक्रीजिंग रेट से बढ़ती है और फिर उसके बाद ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ती है। तो ये जो शेप है, इस शेप को प्यार से इनवर्स एस शेप कहा जाता है। इसको लिख देता हूं इनवर्स एस, उल्टा एस दिख रहा है, ये शीशे में देखोगे तो सीधा दिखाई दे जाएगा। इनवर्स एस शेप कहा जाता है इसकी शेप को। और कोई पूछे टीवीसी कर्व की शेप ऐसी क्यों होती है, ऐसी का मतलब इनिशियली टीवीसी डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करता है और फिर उसके बाद टीवीसी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करता है। हम जैसे जैसे आउटपुट को बढ़ाएंगे तब ये टीवीसी का बिहेवियर है। तो ऐसा बिल्कुल क्यों होता है, तो it is because of the law of variable proportion. ये बहुत पीछा करेगा, हर चीज का कारण यही बनेगा, ठीक है। तो टीएफसी और टीवीसी कर्व करने के बाद फिक्स्ड कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट में अंतर समझ लेना। फिक्स्ड कॉस्ट या फिर टीएफसी या मान सकते हो, वेरिएबल कॉस्ट या फिर टीवीसी। तो अगर टीएफसी और टीवीसी के बीच में अंतर आए तो यही है, ठीक है। अब यहां पर क्या है, आ, कुछ पॉइंट्स वगैरह गाइस, ये देखो खाली वाली हैं, इससे कोई मतलब नहीं है, हम अपना एडजस्ट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले जानना जरूरी है कि फिक्स्ड कॉस्ट का एक नाम और होता है, इसको ओवरहेड कॉस्ट या ओवरहेड एक्सपेंसेस भी बोलते हैं। नेक्स्ट नाम इसका सप्लीमेंट्री कॉस्ट है या सप्लीमेंट्री एक्सपेंडिचर भी बोल सकते हो, ठीक है। फिर वेरिएबल कॉस्ट एक प्राइम कॉस्ट होती है, प्राइम मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रोडक्शन तो आखिरकार इससे ही होना है। इसका मतलब ये नहीं है कि फिक्स्ड कॉस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, वो तो बेस है, बेसिक चीजें तो प्लांट का खर्चा तो वहीं से हुआ है, उसके बाद प्रोडक्शन शुरुआत करने वाली वेरिएबल कॉस्ट है सारी की सारी। तो गाइस नंबर वन पे इनकी डेफिनेशन लिखी है, ठीक है। Fixed cost refers to the cost which does not change with a change in output, साफ बोल दिया ये बदलेगी नहीं आउटपुट के बदलने से। फिर variable cost refers to the cost which directly changes with change in output. यहां पर गाइस जो वर्ड लिखा है ना डायरेक्टली, इसका मतलब पॉजिटिवली है, ठीक है। तो ये कहती है कि आउटपुट बढ़ेगा तो मैं भी बढ़ जाऊंगी, ठीक है। डायरेक्टली चेंज का मतलब ये है, उसके साथ साथ चलेगी ये, ठीक है। सेकंड, फिक्स्ड कॉस्ट की एग्जिस्टेंस सिर्फ शॉर्ट रन में होती है, तो it occurs in the short run, और जो वेरिएबल कॉस्ट है वो शॉर्ट रन में भी और लॉन्ग रन में भी होती है, दोनों में होती है। इसका कारण ये है कि variable cost basically variable factor के ऊपर खर्चा है, तो वेरिएबल फैक्टर तो शॉर्ट रन में भी होते हैं और लॉन्ग रन में भी होते हैं, ठीक है। जो फिक्स्ड फैक्टर है वो सिर्फ शॉर्ट रन में होते हैं, लॉन्ग रन में होते ही नहीं। इसके लिए प्रोडक्शन फंक्शन में अच्छे से बताया हुआ है, <coughs> ये भी जरूरी थी, <coughs> पढ़ाते पढ़ाते ऐसे होता ही है कभी कभी, ठीक है। तो बेसिकली इट रिमेन्स कांस्टेंट, क्योंकि इसका कर्व भी आपने देखा था पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन है। लेकिन इसके बारे में अगर कहा जाए तो it rises with a rise in the output and Falls with a fall in the output, ऐसा सा कर्व है ना, अभी तो ऐसे से बना दिया, तुम ओरिजिन से शुरू करना है इसको यार, ठीक है, ठीक है। It can never be zero, this point is very important. Fixed cost can never be zero. अगर आपने फिक्स्ड uh, खर्चे ही नहीं किए, यानी अपना कारखाना जो प्लांट है वो स्टैब्लिश ही नहीं किया, तो प्रोडक्शन कैसे शुरू होगा, ठीक है। जमीन तो चाहिए ना जिसका रेंट जा रहा है, उसके बाद तो प्रोडक्शन शुरू होगा। तो it can never be zero और it can be zero at a zero level of output. ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है। वेरिएबल कॉस्ट जीरो हो सकती है जब तुमने कुछ प्रोडक्शन ही नहीं किया, तो रॉ मटेरियल भी नहीं खरीदा, समझ रहे हो ना, तो it can be zero when output is zero, ठीक है। नेक्स्ट डिफरेंस कर्व के बारे में, it is parallel to X axis, ऊपर बता दिया। यहां पर its curve is upward sloping, सिर्फ इतना बोल दिया अपवर्ड स्लोपिंग। कोई वैसे आपसे प्यार से पूछ ले what is the shape of TVC curve, then you will say as output increases initially TVC increases at decreasing rate, then TVC increases at increasing rate. ऐसे अपने स्टाइल से बता देना, मतलब ये नाच गाना करने की जरूरत नहीं है। और एक और नेक्स्ट डिफरेंस देख रखा है एग्जाम्पल का, तो दोस्तों एग्जाम्पल का भी डिफरेंस बन जाता है Economics में। Business Studies की अगर बात करूं तो मैंने देखा है आ, स्कूल में टीचर्स वगैरह प्रेफर नहीं करते, आप डिफरेंस में एग्जाम्पल लिखो तो मार्क्स नहीं मिलते, ठीक है, मैंने देखा जो मेरा एक्सपीरियंस है, ठीक है। लेकिन Economics में आप एग्जाम्पल के तौर पर डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो, यहां नंबर मिल जाते हैं। तो ये दोनों कर्व कर लिए। और अभी आपको मैंने बताया कि टोटल कॉस्ट होता है total fixed cost plus total variable cost. तो अभी टीएफसी कर्व हुआ, टीवीसी कर्व हुआ, तो अब सीधा सीधा धर्म बनता है मेरा कि मैं आपको टीसी कर्व बता दूं। तो गाइस देखो, इन दोनों को ऐड करके तो टीसी आता है। तो पहले टीसी कर्व अगर मैं आपको बनाना सिखाऊंगा तो एक डायग्राम में ये दोनों जो टीसी के ये दोनों चेले हैं, इन दोनों को बनाऊंगा। तो पहले एक डायग्राम ब्लैक से शुरुआत करते हैं, देखिए चलिए जी, चलिए जी, ओरिजिन है और यहां पर जो जो कर्व बना रहे हो ना यार, सिंपल सा उसका नाम लिख दो। देखो सबसे बड़ी कंफ्यूजन है इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स या ट्वेल्थ के हो, माइक्रो या मैक्रो Economics में कोई भी कर्व बना रहे हो, वो ज्यादातर कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये वाई एक्सिस पे लिखते क्या है, एक्स एक्सिस पे लिखते क्या है। भैया एक्स एक्सिस पे तो वो लिखते हैं जिस चैप्टर से उसका रिलेशन हो, या फिर नॉर्मली बताऊं जिसकी वजह से कुछ चेंज आ रहा हो, ठीक है। ये तो बड़ी मुश्किल सी बात थी। चलो वाई एक्सिस पे वो लिखते हैं जिसका तुम कर्व बना रहे हो। 80 टू 90% केसेस में ऐसा ही होगा, डिमांड सप्लाई कर्व में ऐसा नहीं होता। लेकिन जितने भी अब चैप्टर चल रहे हैं यूनिट थ्री में, लाइक production, कॉस्ट, रेवेन्यू, इन सब चैप्टर में जो कर्व बनाओगे उसका नाम वाई एक्सिस पे लिख देना। तो ये तीनों कर्व बनाऊंगा तो तीनों का नाम यहां लिख दिया। एक्स एक्सिस पे बेचारा आउटपुट आएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले टीएफसी कर्व बना देता हूं, ये टीएफसी कर्व है, फिर बनेगा टीवीसी कर्व, तो ये टीवीसी कर्व है, नाम भी लिख दिया, तो गाइस मुझे इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। तो इन दोनों को ऐड करने का जो तरीका है उसमें आपने क्या करना है, टीसी कर्व की शुरुआत में आ, मानो कि दस रुपए फिक्स्ड कॉस्ट है, दस रुपए वेरिएबल कॉस्ट है, तो दस और दस बीस टोटल कॉस्ट हो जाएगी। तो इनको ऐड करने के लिए टीएफसी कर्व का जो इंटरसेप्ट है, इसको इंटरसेप्ट बोलते हैं जहां से शुरू हुआ वाई एक्सिस पे, इस इंटरसेप्ट से शुरुआत करेंगे टीसी कर्व की और उसको टीवीसी के साथ साथ पैरेलल ले जाएंगे, टीवीसी के साथ साथ पैरेलल ले जाएंगे। देखो जाएगा कैसे, ये जैसे जैसे ये गया वैसे वैसे ये गया। हाँ, इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी दोस्तों, इसकी तीन चार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तब अच्छे से बनेगा। एक बार में नहीं बनता यार, चाहे कितने भी ड्राइंग स्किल्स हो, एक बार में नहीं बनता। इसको तो समझने के लिए थोड़ा तीन चार बार बनाना पड़ता है, ठीक है ना। तो ये साफ दिखाई दिया टीसी कर्व की शेप कैसी होती है, तो टीसी कर्व की शेप बिल्कुल टीवीसी कर्व की तरह ही होती है। टीवीसी भी पहले डिक्रीजिंग रेट से बढ़ता है और फिर ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ता है, ये बढ़ता ही रहते हैं, गिरने का नाम नहीं लेते, क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ाओगे तो खर्चे बढ़ते ही रहेंगे ना। बेचारा एक अकेला है जो कहता है मैं जैसा था वैसा ही रहूंगा, ठीक है। तो यहां से टीसी कर्व बोले कि कैसा होता है हमें प्लॉट करके दिखाओ, तो ये नहीं बनाना। ये क्वेश्चन आता है कि draw TC, TVC and TFC in a single diagram, तीन नंबर का, तो ये बन जाएगा। वो सिंपल टीसी कर्व पूछेगा, तो यहां से देखो टीसी कर्व कैसे बनेगा। टीसी कर्व बनाना है तो बाबू वाई एक्सिस से कोई भी पॉइंट उठा लो, ऐसे बना दो टीसी कर्व, कहानी खत्म। ये टीसी कर्व है। आप स्क्रीनशॉट भी लेते रहो। अब वीडियो आपके पास अपनी कन्वीनियंस के लिए है यार। अगर लगता है कि मैं बहुत ज्यादा फास्ट बोल रहा हूं तो तुम वीडियो स्लो कर सकते हो, अगर मैं बहुत स्लो चल रहा हूं वीडियो फास्ट कर सकते हो। एडजस्टमेंट सारी तुम्हारे हाथ में है। हर वीडियो को बनाते समय मैं ये जरूर याद दिलाता हूं ताकि तुम्हें थोड़ी आसानी रहे, ठीक है ना। अब देखिए एक और क्वेश्चन, यहां पर क्वेश्चन की एक्सरसाइज भी कॉन्सेप्ट के साथ साथ हो रही है। मान लो ये एग्जाम में डायग्राम बना बनाया तुम्हें मिल गया, ठीक है, और यहां पर एक पॉइंट लिखा है टेन, तो आपसे सिर्फ क्वेश्चन में ये पूछा है बताओ फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है। तो गाइस फिक्स्ड कॉस्ट टेन है, आंसर ये फिक्स्ड कॉस्ट टेन है वन मार्कर में, क्योंकि देखो ये टीसी कर्व शुरू कहां से होता है, यहीं से शुरू होता है ना जब फिक्स्ड कॉस्ट का अमाउंट होता है, ठीक है। तो ये अच्छा क्वेश्चन था। तो गाइस ये टी फैमिली हम बोल सकते हैं, टीसी, टीएफसी और टीवीसी, इनकी टी फैमिली है, इनके हिसाब से तीनों के कर्व इस तरीके से बनेंगे। तो कॉस्ट में शुरुआत में इन तीनों का मीनिंग जानना बहुत जरूरी है। उसके बाद और भी आते हैं, और भी आते हैं, क्या आते हैं इनके ऊपर आगे न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। एक टेबल बनाइए आपके लिए प्यार से, ये टेबल बनाइए दोस्तों, ठीक है। इस टेबल में कुछ वैल्यूज गिवन है, यहां पर लिखा है आउटपुट, फिर फिक्स्ड कॉस्ट लिखी है आपकी, फिर वेरिएबल कॉस्ट है, फिर टोटल कॉस्ट है। इनका पहले बिहेवियर चेक करो, फिर कैलकुलेशन देखो। फॉर्मूला टीसी का याद होना चाहिए, TC is equal to TFC plus TVC, ठीक है। यहां पर देखो आउटपुट बढ़ता जा रहा है zero one two three four five, ठीक है। टीएफसी की वैल्यू लेकिन हमेशा कांस्टेंट है, 50 50 50 50 50। ये मेरा मन से बनाया हुआ एक इमेजिनरी एग्जांपल है, तुम कुछ और भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन जो टीवीसी है इसकी ऑब्जर्वेशन खास है, जब प्रोडक्शन हुआ ही नहीं, जीरो है, तो टीवीसी जीरो है, वेरिएबल कॉस्ट तो है ही नहीं, प्रोडक्शन नहीं है तो इट इज जीरो, टीएफसी कभी जीरो नहीं होती। फिर प्रोडक्शन बढ़ा तो ये इंक्रीज हो रही है 10, 18, 24, 28, 30। लेकिन दोस्तों ये जरूर देखना कि जिस हिसाब से टीवीसी बढ़ रही है ना, उसका गैप धीरे धीरे कम होता जा रहा है। 8, 6, 4, 2, ठीक है, ये डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रही है। फिर अगर और आउटपुट बढ़ाया जाए, जैसे कि मान लो फिक्स कॉस्ट तो कांस्टेंट रहेगी, ये इंक्रीजिंग रेट से भी बढ़ सकती है, ठीक है। 10 का गैप हो गया, तो पहले टीवीसी डिक्रीजिंग रेट से बढ़ती है, फिर इंक्रीजिंग रेट से बढ़ती है, ठीक है। और बढ़ा लो, मान लो 7 पे आउटपुट ले जाओ, ये तो बेचारे 50 रहेगी, ये और इंक्रीज होके मान लो 100 तक जा सकती है, मतलब गैप ही तो इंक्रीज करना है, ठीक है। ऊपर से टीसी की अगर कैलकुलेशन आए, टीसी कैसे कैलकुलेट करते हैं भैया, तो इन दोनों को ऐड कर लो, ठीक है। 50 plus 0 it is 50, 50 plus 10 it is 60, 50 plus 18 68, 50 plus 24 74, 50 plus 28 78, 50 plus 30 it is 80 now, 50 plus 40 ये 90 है, 50 प्लस 100 ये 150 है। तो जैसा बिहेवियर टीवीसी का था वैसा ही टीसी का है। देख लो, टीसी शुरुआत में जो गैप है, मान लो 50 से 60 10 गैप, और 60 से 68 18 का गैप, 68 से 74 ये 6 का गैप हो गया, सॉरी गाइस यहां पर ये 8 का गैप है, ठीक है ना। फिर ये गैप 4 का, फिर ये गैप 2 का, फिर ये गैप 10 का, फिर ये गैप इसका 60 का। देखो गैप धीरे धीरे पहले कम हो रहा था, फिर ये गैप बढ़ता गया। इसका मतलब ये कि टीसी भी पहले डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा था, फिर ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ा, यानी गियर चेंज कर लिया इसने, ठीक है। तो ये तीनों की कैलकुलेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो ये टी फैमिली है, मतलब सब टोटल से नाम शुरू है, total cost, total fixed cost, total variable cost. एक इनके पास एम से शुरू है मार्जिनल कॉस्ट। मार्जिनल कॉस्ट की कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में बताऊं तो एक फ्रेश पहले से टेबल बनी बनाई नहीं लेंगे, खुद से क्रिएट करनी पड़ेगी, तब ज्यादा समझ में आएगी गाइस। देखो क्वांटिटी मैं लिख रहा हूं 0 1 2 3 4, ऐसे ही सामने ही समझ में आता है ये। और सिर्फ टीवीसी की बात करता हूं, भूल जाता हूं हर एक चीज को। जब मैंने प्रोडक्शन किया ही नहीं तो खर्चा जीरो है, जब मैंने प्रोडक्शन 1 यूनिट का किया खर्चा 10 18, यानी ये, अ, 10 का गैप था, फिर 8 का गैप हो गया, ये डिक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। अब मैं इसको मान लेता हूं कि ये इंक्रीजिंग रेट से बढ़ेगा 25 और यहां पर मान लो 40। ये दोनों की कैलकुलेशन है। तो अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि जिस गैप से टीवीसी इंक्रीज हो रहा है हम उसको कैलकुलेट करते हैं। गैप का मतलब रेट है यहां पर, ठीक है। गैप शुरू में जो ये जीरो की वैल्यू है, मतलब कोई चेंज है ही नहीं, तो कोई गैप हो ही नहीं सकता। गैप देखो कैसे होता है, मेरे साथ बने रहो। जीरो से प्रोडक्शन 10 हो गया, तो अब ये यहां पर इधर 10 यूनिट का गैप आ गया, जीरो से 10 पहुंच गए ना, तो दिस गैप इज 10। नेक्स्ट 10 से 18 हो गया, तो 18 माइनस 10 ये 10 का गैप, और 8 का गैप है। फिर 18 से 25 पे आएंगे तो 7 का गैप, फिर 25 से 40 पे आएंगे तो ये 15 का गैप है। गाइस जो ये गैप कैलकुलेट हो रहा है ना, this gap is called marginal cost, MC.
और शुरुआत में इसकी वैल्यू जब टीवीसी जीरो है तो नॉट डिफाइंड होती है, क्योंकि इसकी वैल्यूज को कैसे कैलकुलेट किया गया है देखो। अगर मैं बात करूं कि ये सेवन वैल्यू कैसे आई, तो कैसे आई है, इसके सामने जो भी वैल्यू लिखी थी टीवीसी की हमने माइनस कर दी पिछले वाली वैल्यू, तो 25 माइनस 18 7 आ गया। ये 8 कैसे आया, तो इसके सामने वाली वैल्यू माइनस इससे पीछे वाली वैल्यू। कोई पूछता है एमसी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट हुई, तो टीवीसी जो भी सामने लिखा है माइनस टीवीसी जो भी पीछे लिखा है, तो सामने वाले को बोलते हैं टीवीसी एन और पीछे वाली वैल्यू को बोलते हैं टीवीसी एन माइनस वन। तो गाइस देखो जैसे 15 है, सामने लिखा है ये 40, तो दिस इज टीवीसी एन, ठीक है। इसके पीछे लिखा था 40 से पहले यानी 25, तो it is 25 TVC N minus one. तो इन दोनों का गैप 15 है, तो एमसी की वैल्यू 15 आ गई। मैंने सीधी यहां पर लिख दी कैलकुलेट करके। तो ये एमसी को कैलकुलेट करने का तरीका है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें लोग फंस जाते हैं। अगर नॉर्मली तुम्हें ध्यान रखना है तो कुछ आसान ट्रिक बताता हूं। अगर आपने Statistics में नाइन्थ से शुरू हो जाती है मीन मोड मीडियन, टेंथ में भी होते हैं, इलेवंथ में तो है ही है आपके पास। यहाँ अगर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करते हो तो एमसी की वैल्यूज को सिर्फ कैलकुलेशन पर्पज से बता रहा हूं, it is like frequency and it is like cumulative frequency calculation purpose से। देखो अगर एमसी से तुम्हें टीवीसी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, अभी मैं बताता हूं कैसे। ये एमसी की वैल्यूज है, एमसी की वैल्यू मान लो लिखी है टेन एट सेवन एट नाइन, यहां से टीवीसी की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है तो इन सबको ऐड करते जाओ क्यूमुलेटिवली। 10 के सामने 10, फिर 10 प्लस 8 18, 18 प्लस 8 25, 25 प्लस 8 33, 33 प्लस 9 42। तो कैसे ये टीवीसी की वैल्यूज आ गई, तो यहां पर हम लिख सकते हैं TVC is equal to summation, ये जोड़ने का निशान है, समीशन ऑफ एमसी। एमसी को जोड़ जोड़ कर टीवीसी की वैल्यू आती है, और एमसी की वैल्यू कैसे आती है, टीवीसी को माइनस कर करके। और ज्यादा ट्रिक्स है यहां पर देखो, मान लो क्वांटिटी लिखी है वन टू, टीवीसी की वैल्यू यहां पर है टेन और एटीन, बोलता है एमसी निकालो, एमसी निकालो। तो मार्जिनल कॉस्ट मैं कैसे निकालूंगा, मार्जिनल कॉस्ट निकालने का तरीका है सामने वाली वैल्यू टीवीसी की माइनस उससे पीछे वाली वैल्यू। तो टीवीसी सामने टेन है, उससे पीछे क्या होगा इसका अंदाजा हम आउटपुट को देखकर लगाते हैं। आउटपुट अभी वन है, उससे पहले आउटपुट जीरो होता है वन से पहले, तो जीरो लेवल ऑफ आउटपुट पे वेरिएबल कॉस्ट भी जीरो होती है। तो गाइस ten minus zero it is ten. अब देखो ये वाली वैल्यू माइनस पीछे वाली वैल्यू eighteen minus ten it is eight. तो ये एमसी की वैल्यू टीवीसी को माइनस कर करके आ रही है। वैसे फॉर्मूला क्या है, MC is equal to TVC N minus TVC N minus one. यहां पर एन का मतलब है नंबर ऑफ टर्म। जिस भी टर्म पे मान लो टू एक क्वांटिटी है, ये टर्म है, तो क्वांटिटी टू पे आप एमसी की वैल्यू निकाल रहे हो, तो यहां पर टीवीसी सेकंड यूनिट पे माइनस एन माइनस वन यानी सेकंड माइनस वन, ये फर्स्ट वाली यूनिट पे जो लिखी होगी, तो सेकंड पे माइनस फर्स्ट पे अठारह माइनस दस आठ, अठारह माइनस दस आठ आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये वैल्यू ऐसे कैलकुलेट की गई है। और ज्यादा ट्विस्ट है एमसी की कैलकुलेशन में, देखो क्वांटिटी अगर वन से यहां पर मान लो थ्री हो गई और टीवीसी की वैल्यू लिखी हुई है टेन से फोर्टी, तो एमसी की वैल्यू कैसे आएगी गाइस? एमसी तो देखो शुरू में आउटपुट वन है, इससे पहले जीरो होगा, तो टीवीसी टेन है, इससे पहले जीरो होगी, तो टेन माइनस जीरो टेन। ये कैलकुलेट करना बहुत आसान है, ठीक है। आ, अब क्या करते थे हम नॉर्मली, ये वाली वैल्यू माइनस इससे पीछे वाली वैल्यू माइनस कर दो, forty minus ten it is thirty. Normally लगता है कि एमसी की वैल्यू थर्टी होनी चाहिए, गाइस ऐसा नहीं है। यहां पर क्या है, हम तब ऐसा करते थे जब ये आउटपुट कॉन्टिन्यूएशन में गिवन होता था, आउटपुट की वैल्यू जीरो वन टू थ्री फोर ऐसे करके गिवन होती थी। यहां पर क्या है, इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन में हमें आउटपुट में गैप गिवन है, वन के बाद आउटपुट थ्री हो गया, तो जितना भी गैप गिवन हो, जो तुम्हारे सामने वैल्यू आई है उसको उसी गैप से डिवाइड कर दो। यहां पर वन के बाद थ्री है ना, तो चेंज इन आउटपुट, यानी चेंज का मतलब चेंज इन क्वांटिटी, ये दो का आया है, थ्री माइनस वन टू का गैप आया है, तो यहाँ पर टू से डिवाइड कर दिया तो इट इज फिफ्टीन, तो सही वैल्यू एमसी की फिफ्टीन होगी, फिफ्टीन होगी। अगर ये गैप मान लो ज्यादा का हुआ होता, क्वांटिटी मान लो वन से थ्री हुई है यहाँ पर, मैं वन से फोर मान लेता हूँ, और टीवीसी की वैल्यू सेम मान लो, क्योंकि न्यूमेरिकल एग्जांपल अपनी मर्जी से कर रहे हैं। यहाँ पर टेन के बाद फोर्टी हो गई, तो गाइस पहले तो एमसी की वैल्यू टेन ही होती, सामने वाली वैल्यू माइनस पीछे वाली वैल्यू। अब क्या है, यहां पर निकालनी है ना value, this value minus this value, forty minus ten is thirty, side में लिख दिया थर्टी। इसको डिवाइड करो क्योंकि आउटपुट में गैप है, आउटपुट में कितना गैप है, फोर माइनस वन यानी थ्री का गैप है, तो थ्री से डिवाइड करो, यहां पर एमसी की वैल्यू टेन होती। तो एमसी का जो जेन्युइन फॉर्मूला है वो तो तुम ऐसे देख रहे हो इसको, it is TVC N minus TVC N minus one. Actually क्या है, एमसी का एक पूरा फॉर्मूला ऐसे लिखा जाता है, चेंज इन टीवीसी, यानी देखो जो भी ये वैल्यू चेंज इन टीवीसी थी, ये भी वैल्यू चेंज था, इन दोनों का गैप है ना, गैप इज चेंज, ठीक है ना, change in TVC upon change in output की क्वांटिटी, ये भी एमसी का फॉर्मूला है, तुम कैसे भी कर लो। पहले भी यही फॉर्मूला हम यूज कर रहे थे क्योंकि आउटपुट के बीच में गैप वन था, तो हम अपॉन वन करते ही नहीं, वन अपॉन करने से कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है, आंसर उतना ही आना है। तो guys it is your MC. MC MC के अगर डेफिनेशन लिखो तो एमसी इज एडिशनल कॉस्ट, साथ साथ करेंगे ठीक रहेगा, additional cost of producing additional unit of output. Output को मैंने शॉर्ट में ऐसे लिख दिया, एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस करने की जो एडिशनल खर्चा आ रहा है, एक और खर्चा, एडिशनल का मतलब यहां पर वन मोर है, तो एक और यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो थोड़ा और खर्चा करोगे ना, तो जो थोड़ा और खर्चा हो रहा है किसी एक यूनिट को पाने के लिए, वो मार्जिनल कॉस्ट है, ठीक है गाइस। <clears throat> अब नया कॉन्सेप्ट समझने से पहले एवरेज वर्ड अब बहुत बार यूज होगा यहां पर। आप जानते हो पहले एवरेज का मतलब मीन है, Statistics में अच्छे से हुआ है, नाइन टेंथ के मैथ्स में भी अच्छे से होता है, लेकिन उसको भी छोड़ दो। एवरेज का मतलब मीन होता है, मीन बहुत पहले कैलकुलेट कर रखे हैं। मीन का एक नॉर्मल सा फॉर्मूला होता था, sum total of observation, total मान लो, सिर्फ टोटल की बात कर रहे हैं, अपॉन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। सोचो कुछ ना कुछ नंबर, जैसे कि मैं बताता हूँ, याद दिलाता हूँ आपको। यहाँ पर टू, फोर और सिक्स तीन नंबर लिखे हैं, इसका मीन निकालो। तो मीन कैसे निकालते थे? तीनों को ऐड कर दो, ये टोटल हो गया इनका, डिवाइड कर दो, ये कितने नंबर थे? वन टू थ्री, तीन नंबर थे। तो गाइस जो भी आंसर आएगा यहाँ पर मान लो बारह बटे तीन, चार आंसर आ जाएगा। ये एवरेज होता था। तो यहाँ पर भी एवरेज वाले वर्ड इंट्रोड्यूस होने वाले हैं, जैसे कि हमारे पास टोटल कॉस्ट का कॉन्सेप्ट है, तो इससे निकल कर आएगा एवरेज कॉस्ट का कॉन्सेप्ट। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है तो इससे निकल कर आएगा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट का कॉन्सेप्ट। टोटल वेरिएबल कॉन्सेप्ट है तो इससे निकल कर आएगा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का कॉन्सेप्ट। आप कहोगे सर मुश्किल मुश्किल नाम है, तो गाइस टी को हटा के, टी इज टोटल, इसको हटा के ए पुट करो तो नाम फिर वही बोलना है, टीएफसी, टी हटाया तो ए लगाया एएफसी। मैं क्या कह रहा हूं, मैं तुमसे कह रहा हूं कि इन टोटल वालों को इनका जो नंबर यहां पर यूज करूंगा ये आउटपुट का नंबर है, क्वांटिटी ऑफ आउटपुट का नंबर बोल लो, ठीक है। इनको आप आउटपुट से डिवाइड कर दो, तीनों को आउटपुट से डिवाइड कर दो, आपको पता है कौन मिलेगा। आपको बोलते हैं टीसी अपॉन क्यू होता है average cost, average cost. TFC upon Q होता है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट, बोल पूरा रहा हूं, लिख छोटा रहा हूं, छोटा लिखना अलाउड है। टीवीसी अपॉन क्यू होता है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। इसमें एक बात है, एवरेज कॉस्ट को हम एवरेज टोटल कॉस्ट भी बोल सकते हैं। आप क्या कह रहे हो सर? आप ये कह रहे हो टोटल कॉस्ट क्या होता है? टोटल कॉस्ट होता है ये, ठीक है। कहते हैं कि टोटल कॉस्ट को अगर आउटपुट से डिवाइड किया तो मिला average cost, total fixed cost को आउटपुट से डिवाइड किया तो मिला average fixed cost, total variable cost को आउटपुट से डिवाइड किया तो मिला एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। और यहां से एक नया फॉर्मूला इनके साथ ही जुड़ा हुआ है, जो इक्वल का साइन था इक्वल ही लगा दो, प्लस का साइन था प्लस ही लगा दो। तो ये एक नई आइडेंटिटी तुम्हारे सामने आई है। तो इस चैप्टर में मिला के अगर इस चैप्टर को खत्म करना है तो यहाँ पर सेवन कंसेप्ट्स पढ़ने अच्छे से। तीन तो टी फैमिली के हैं, टीसी, टीएफसी, टीवीसी, तीन अब आए हैं ए फैमिली के, एसी, एएफसी, एवीसी। एसी को एटीसी भी बोलते हैं, भूल ना जाना, ठीक है। फिर एक एमसी इससे पहले कराया ही है, ठीक है। एमसी का लिंक टीवीसी से होता है, यहाँ पर शॉर्ट रन में पढ़ रहे हैं, लेकिन टीसी से भी होगा, मेरे साथ रहोगे तो मैं बताऊंगा कैसे होगा, ठीक है दोस्तों। तो एवरेज कॉस्ट पे जरा फोकस करते हैं, एवरेज कॉस्ट होती कैसी है, ठीक है। इससे पहले इन फॉर्मूलाज के लिए आप स्क्रीनशॉट लेके रख लो, मैं स्क्रीन से हट जाता हूं। अब इन तीनों ए फैमिली के साथ हम इनकी वैल्यूज और कर्व निकालना सिखाएंगे।
जैसे जैसे टीसी की वैल्यूज आप जानते हो कि कैसे कैलकुलेट हुई थी, उससे मैं कैलकुलेट करूंगा एसी की वैल्यू, फिर टीएफसी के साथ कैलकुलेट करूंगा एएफसी की वैल्यू, और टीवीसी के साथ कैलकुलेट होगी एवीसी की वैल्यू। एक एक करके करेंगे। सबसे पहले एसी पे आते हैं गाइस। ये देखिए एक टेबल बना रखी है, ठीक है। इस टेबल के अंदर ये दिखाया हुआ कि जैसे जैसे आउटपुट बढ़ रहा है टीसी का बिहेवियर नॉर्मल ऐसे ही है, ठीक है। कुछ भी वैल्यूज मैंने अपनी मर्जी से ले ली हैं जो सूट करती हैं इसके बिहेवियर को, ठीक है। तो एसी की वैल्यू कैसे होंगी यहाँ पर, टीसी अपॉन आउटपुट, एसी का फॉर्मूला, ठीक है। तो it is now 50 upon 0 is not defined, मान लो 60 upon 1 is 60, no TC upon 2, 68 upon 2 is 34, 90 upon 3 30, 160 upon 4 is 40। तो गाइज ये एसी है, एसी का बिहेवियर जरा चेक कर लो। एसी की वैल्यू 60 से 34, फिर 30, फिर 40। पहले एसी की वैल्यू कम होती गई है यहाँ तक, फिर उसके बाद एसी की वैल्यू इंक्रीज हो गई है क्योंकि 30 के बाद देखो 40 हो गई है। तो एसी का कर्व जो बनाना है, कर्व यानी डायग्राम इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इस बिहेवियर से पता लगा। वाई एक्सिस पे लिखा एसी, एक्स एक्सिस पे लिखा आउटपुट। तो एसी कर्व की वैल्यू पहले कम होती रहती है फिर इंक्रीज हो जाती है। तो इसको ऐसे पहले यहाँ से डिक्रीज और फिर इंक्रीज, एसी कर्व बनाया है तो उसका नाम भी लिख दिया। तो कोई पूछे एसी कर्व कैसा दिखाई देता है, तो it is like U shaped. कभी एक नंबर में क्वेश्चन आए what is the shape of AC curve, तो हम ऐसे बोल देते हैं इट इज यू शेप्ड। लेकिन काफी स्कूल के अंदर मैंने देखा है कि इसके फुल मार्क्स नहीं मिलते। गाइस फुल मार्क्स कब मिलेंगे, जब आप इसकी प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दोगे। प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है, जैसे जैसे आउटपुट को बढ़ाया जाता है तो एसी शुरू में तो कम होता है, फिर उसके बाद इसकी वैल्यू बढ़ने लगती है। Initially AC falls, reaches to its minimum, then rises. This is the shape of AC curve. तो एसी क्लियर हो गया। अब चलते हैं एवीसी पे। एवीसी की वैल्यू टीवीसी से कैलकुलेट होती है, तो मैंने यहां पर ए टीवीसी की कुछ वैल्यूज गिवन है। एवीसी को निकालेंगे टीवीसी अपॉन आउटपुट करके। तो देखो एवीसी की वैल्यू शुरू में जीरो आउटपुट पे जीरो टीवीसी है, तो जीरो अपॉन जीरो भी नॉट डिफाइन होता है। नॉट डिफाइन को यहाँ पर डैश लिखते हैं Economics में, ठीक है। Next ten upon one is ten, TVC upon output eighteen upon two is nine, TVC upon output thirty upon three is ten, TVC upon output forty eight upon four is twelve. ये कुछ एवीसी की वैल्यूज आई हैं और एवीसी की वैल्यूज भी बोल रही हैं कि पहले 10 से 9 कम हो गई, फिर 9 10 12 बढ़ गई, तो पहले ये भी कम होता है फिर ये बढ़ता है। तो एवीसी का डायग्राम देखो, वाई एक्सिस पे एवीसी, एक्स एक्सिस पे आउटपुट, एवीसी की वैल्यू पहले कम होती है और फिर बढ़ती है। तो एवीसी कर्व भी एसी कर्व की तरह चल रहा है, पहले फॉल हो रहा है, फिर मिनिमम तक पहुंचा और फिर बढ़ने लगा, ठीक है। तो AVC curve is also like a U shaped curve, लेकिन दोनों सेम नहीं है, वो बताऊंगा बाद में क्या हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट एएफसी पे चलेंगे। एएफसी को टीएफसी से कैलकुलेट करते थे और पता है कि TFC always remains constant in the short run, output कितना भी बढ़ता जाए 0 1 2 3 4, टीएफसी की वैल्यू 40 रहेगी। तो यहां पर एएफसी निकालेंगे, it is TFC upon Q. तो क्या करेंगे, 40 upon 0 is not defined again, 40 upon 1 is 40, 40 upon 2 is 20, 40 upon 3 13.33, आप इसको 13.34 लिख सकते हो। 40 upon 4 is 10। तो गाइस देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ एएफसी की वैल्यू सिर्फ कम होती जा रही है, 40, 20, 13, 10 ऐसे कम ही होती जा रही है। हम और कितना भी आउटपुट बढ़ा लें, यहाँ पर मैं आउटपुट को और 5 लिख देता तो ये 40 रहता, 40 अपॉन 5 जो भी वैल्यू होती है यहाँ पर वो यहाँ लिखी जाती लाइक 8, ठीक है ना। तो ये वैल्यू फिर कम हो गई, कम कर आउटपुट को देखो, आउटपुट बढ़ता जा रहा है, ये टीएफसी की वैल्यू कांस्टेंट है, उसके साथ एएफसी की वैल्यू कम होती जाएगी। मान लो यहां पर आउटपुट मैंने बढ़ता बढ़ाते 40 कर दिया तो टीएफसी तो 40 रहेगी, तो अगेन 40 अपॉन 40 इज 1। तो एएफसी की वैल्यू हमेशा गिरती रहती है, कम होती रहती है, ठीक है। ये मेन कॉन्सेप्ट है एएफसी के बारे में जानने के लिए, क्योंकि कुछ लोगों का कभी-कभी ये सोचना हो जाता है टीएफसी जैसे फिक्स्ड कॉस्ट है उसकी वैल्यू कांस्टेंट रहती है, तो एएफसी में भी कहीं ना कहीं फिक्स्ड कॉस्ट लग रहा है तो ये भी कांस्टेंट रहेगी। नहीं, ये टोटल फिक्स्ड कॉस्ट का एवरेज है, इसका अपना बिहेवियर है। आउटपुट के बढ़ने के साथ साथ टीएफसी कांस्टेंट रहती है, लेकिन एएफसी की वैल्यू धीरे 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 कम हो जाती है। यहां बात खत्म नहीं होती, एएफसी कुछ ज्यादा स्पेशल है। ज्यादा स्पेशल कैसे? मान लो ये आउटपुट और बढ़ा लो, बढ़ाते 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 40 से तुम 400 पे आ गए, 400 से तुम 4 लाख पे आ गए, ठीक है। टीएफसी की वैल्यू तो 40 रहेगी, तो 40 को यानी टीएफसी को तुम आउटपुट कितना भी बढ़ा लो अनलिमिटेड तक, 100 करोड़ कर लो, कितना भी कर लो, ये वैल्यू कभी जीरो नहीं होगी। यानी एएफसी की जो वैल्यू आएगी ये, ये कभी भी जीरो नहीं आएगी, ये जीरो से ज्यादा ही होगी। तुम एक बात सुनो, एक कोई भी कांस्टेंट वैल्यू को लाइक 40 को तुम कितनी भी बड़ी वैल्यू से डिवाइड करके देखो, आंसर जीरो पॉइंट समथिंग आएगा ही आएगा, यानी एग्जैक्ट जीरो नहीं आएगा। तो ऐसा बोला जाता है एएफसी की वैल्यू कम होती रहती है, कम होती रहती है, कम होती रहती है, लेकिन कभी जीरो नहीं होती। ऐसा क्यों? क्योंकि TFC always remains constant in the short run, ठीक है, ये इसका जवाब है। तो एएफसी कर्व जब भी बनाया जाएगा, वाई एक्सिस पे एएफसी, एक्स एक्सिस पे आउटपुट, एएफसी कर्व की वैल्यू ऐसे falling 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 बनाएंगे, कभी भी एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा। देखो पेन चेंज करके आपको बताता हूं, ये एएफसी की वैल्यू हमेशा फॉल हो रही है, ये कभी भी इस एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा, फॉल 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 करते हुए दिखा देना। ऐसा बोला जाता है कि AFC does not touches neither of the axis, X axis को भी टच नहीं करेगा नॉर वाई एक्सिस को टच करेगा, किसी को टच नहीं करेगा, दोनों से। शुरुआत भी इसकी नॉट डिफाइंड से होती है और एंड भी इसका जीरो पॉइंट समथिंग यानी जीरो से प्लस ही रहता है। इस पर्टिकुलर शेप को रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहा जाता है। कुछ स्कूल में पूछ लेते हैं भैया रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कौन सा कर्व होता है। वैसे तो तुम्हें सच बताऊं, rectangular hyperbola elasticity of demand वाला चैप्टर जब पढ़ा होगा तो डिमांड की इलास्टिसिटी जब वन होती है, यूनिट इलास्टिक होता है, वो भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, ये भी रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। थोड़ा समय दोगे तो बता दूंगा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्या होता है। चलो चेक कर लो बाबू। देखो ये कर्व है, इसका कोई भी पॉइंट मार्क कर लो, ये वाला पॉइंट मान लो मार्क कर लिया, ये पॉइंट एक लाइन इधर ले जाओ, एक लाइन इधर ले जाओ, ठीक है, ये एक बॉक्स बन गया, ये एक रेक्टेंगल है। कोई भी पॉइंट कहीं और भी ले लो, यहां भी ले लिया, एक ये, एक ये, ये भी एक नया बॉक्स बन गया, ये भी एक रेक्टेंगल है। एक और ले लो, ये लाइन यहां ले जाओ, ये लाइन यहां ले जाओ, ये तीन रेक्टेंगल बना दिए। ऐसे पता नहीं कितने पॉइंट्स होंगे, कितने रेक्टेंगल बनेंगे।
मैथमेटिकली इन सभी रेक्टेंगल्स का एरिया एक दूसरे के इक्वल होगा। जिस कर्व ने ऐसा दिखाया कि उसके ऊपर पॉइंट से जितने भी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की तरफ रेक्टेंगल बनाए गए हैं उन सबका एरिया एक दूसरे के बराबर हुआ, तो उस कर्व का नाम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला पड़ जाता है। ठीक है, लेकिन ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्यों पड़ जाता है ये जानना Micro Economics में नहीं है, क्योंकि वर्ड नया था तो बताना जरूरी समझता हूं। ठीक है, तो गाइस एएफसी के बारे में क्वेश्चन आते हैं। एएफसी कम क्यों होती है हमेशा? एएफसी कम इसलिए होती है क्योंकि टीएफसी हमेशा कांस्टेंट रहती है। बस इतना ही जवाब देना है आपने। ठीक है, एएफसी एक्स एक्सिस को टच क्यों नहीं करती? तो इसलिए नहीं करती क्योंकि टीएफसी हमेशा कांस्टेंट रहती है। इतना ही जवाब देना है आपने। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट लेना जरूरी है गाइस। इस चैप्टर में बेसिकली सात मेन कॉन्सेप्ट है, तीन टी फैमिली के हैं, तीन ए फैमिली के हैं। इनके कर्व एक बार दोबारा मैंने बना दिए हैं, दोबारा बनाने बहुत जरूरी थे दोस्तों। ये देखिए, टीएफसी कर्व ऐसा दिखाई देता है, टीवीसी कर्व ऐसा, टीसी कर्व ऐसा, एसी कर्व एवीसी की तरह दिखाई देता है, एएफसी कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है हमेशा, कभी जीरो नहीं होता। एमसी कर्व भी इन दोनों से मैच कर रहा है। तो कंफ्यूजन यहां पर यह है, तीन कर्व ऐसे हैं जो तीनों के तीनों यू शेप दिखाई देते हैं। कोई पूछे ये तीनों यू शेप्ड क्यों होते हैं, तो आंसर वन है, it is because of the operation of the law of variable proportion, production function वाला। कोई पूछे टीवीसी की शेप ऐसी क्यों होती है, टीसी की शेप ऐसी क्यों होती है, तो सबके पीछे रीजन ही लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन है। एक नंबर का अगर क्वेश्चन आए, लेकिन फिर भी मैं आपको यहां पर यह बताऊंगा कि एमसी का लिंक इन दोनों से क्या है और ये दोनों कर्व सेम है या नहीं है। ठीक है, फिर ये टीवीसी और टीसी से कैसे रिश्ता रखते हैं, इन सब कर्व्स के आपस में लेन देन बताऊंगा। इतना पहले बता दूं कि एमसी का लेन देन टीएफसी और एएफसी से नहीं होता, फिक्स्ड कॉस्ट वालों से नहीं होता। ठीक है ना, तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आ, इनके रिलेशनशिप की। एसी और एवीसी जो एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, फिर वो एमसी के साथ कैसे दिखाई देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको अगर बताऊं कि एसी का फॉर्मूला वेल नोन है, AC is equal to AFC plus AVC होता है। मान लो एएफसी की वैल्यू 10 है, एवीसी की वैल्यू 12 है, तो एसी की वैल्यू इन दोनों को ऐड करके 22 आ जाएगी। इससे ये तो साबित हो गया कि इन तीनों में एसी सबसे ज्यादा बड़ा होता है। तो इसका मतलब ये कि एसी कर्व भी यू शेप की तरह दिखाई दे रहा था, एवीसी कर्व भी यू शेप की तरह दिखाई दे रहा था, दोनों को एक साथ बनाएंगे तो दोनों चिपकेंगे नहीं, एसी कर्व की वैल्यू थोड़ी ऊपर रहेगी, एसी कर्व थोड़ा ऊपर बनाया जाएगा। जैसे कि ये देख लो, इसमें मैंने मान लो एसी कर्व बना दिया ये, this is your AC curve. ठीक है, एएफसी का, एवीसी कर्व अगर यहां बनाया जाएगा तो बनेगा यू शेप ही, लेकिन वो इसके नीचे बनेगा। ठीक है, यहां पर one point is to be noted है कि एसी और एवीसी के बीच में जो ये गैप है, इन दोनों कर्व के बीच में ये गैप है, ये गैप भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है। इसके पीछे बहुत बड़ी स्टोरी है दोस्तों, ये स्टोरी जाननी जरूरी है। ठीक है, इस स्टोरी को जानने के लिए टेबल है ये। ठीक है, इसमें क्या है, एक डेटा पहले से ले रखा है, इसमें देखिए एसी की वैल्यूज इन दोनों को टोटल करके लाई गई हैं, this plus this 10, this plus this 8, this plus this 6, this plus this 11। तो ये तो साबित होता है AC is the sum total of AFC and AVC, ठीक है। बट अगर यहां पर सिर्फ और सिर्फ एएफसी को टारगेट करूं और ये वाला फॉर्मूला देखो, एसी क्या होता है, एएफसी प्लस एवीसी। तुम इस एएफसी को अकेला टारगेट करो, इसको अलग ले जाओ, यानी मैंने लिखा एएफसी अलग साइड पर is equal to AC minus AVC. तो यहां से एक स्टेटमेंट आती है, ये जो स्टेटमेंट बनेगी देखिए कि एसी और एवीसी के बीच का जो गैप है वो एएफसी होता है। देख लो, चाहे यहां पर भी दिखाई दे रहा है, एसी 10 है, एवीसी 5 है, इन दोनों के बीच का गैप एएफसी है। ये 8 है, ये 4 है, 8 और 4 के बीच का गैप 4 है। तो AFC is the gap between ATC and AVC. AC को एटीसी भी बोल सकते हैं, ठीक है। वही डायग्राम में दिखाई दे रहा है, डायग्राम में वापस आ गए, देखो डायग्राम में ये जो गैप है, this is the gap between AC and AVC, so this gap is known as AFC. और इस गैप की खास बात है, ये गैप गाइस धीरे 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 कम हो रहा है, क्योंकि एएफसी की वैल्यू भी धीरे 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 कम होती रहती है, ठीक है। एएफसी कभी जीरो नहीं होता, यहां पर एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा, इसलिए ये गैप भी कभी जीरो नहीं होगा, यानी ये दोनों कर्व एक दूसरे को कभी ऐसे टच नहीं करेंगे, ठीक है। ये पॉइंट थोड़ा डीप है, इसको समझना बहुत जरूरी है। तो क्वेश्चन में ये आता है कि एसी कर्व एवीसी कर्व को कभी कट नहीं करता, टच नहीं करता, ऐसा क्यों? जी हाँ, ये टच तो नहीं करता क्योंकि इन दोनों के बीच का गैप एएफसी होता है और एएफसी हमेशा फॉल होता है, वो कभी जीरो नहीं होता। और एएफसी जीरो इसलिए नहीं होता क्योंकि टीएफसी हमेशा कांस्टेंट रहता है। पूरी स्टोरी, पूरा लिंक इसके अंदर शेयर करना है, आपको पूरा बताना है, ठीक है। तो ये एसी और एवीसी बेचारे ऐसे दिखाई देते हैं। अब इनका रिश्ता, जैसे कि मैंने वादा किया आपसे, एमसी के साथ बताऊंगा। एमसी के साथ पहले एसी आएगा, एमसी के साथ पहले एसी आएगा। ये देखिए एसी कर्व यू शेप होता है, ठीक है। अगर एमसी कर्व इसके साथ बना दिया जाए तो एमसी कर्व भी यू शेप बनेगा, बट डिफरेंस ये है कि एमसी कर्व एसी कर्व को उसके मिनिमम पॉइंट पे कट करेगा, ठीक है। इनके बीच में रिलेशनशिप भी बनेगा गाइस। रिलेशनशिप बहुत इजी है। पहला रिलेशन तो यही बना देना कि MC curve cuts AC curve at its minimum point, ठीक है। जो बोल रहा हूं वो लिख भी लेना, तब ज्यादा मजा आएगा पढ़ने का, मेहनत भी लगेगी ना। या फिर बोल दो कि एमसी और एसी एक दूसरे के जब बराबर होते हैं तब एसी मिनिमम होता है, ये रिलेशनशिप भी लिखा जाएगा उसी लाइन को, ठीक है। उसके बाद रिलेशनशिप नंबर 2 दिखाई दे रहा है, ये जो ब्लैक वाली लाइन है ये ऊपर है, रेड वाली लाइन नीचे है इस ई पॉइंट से पहले। तो यहां लिखा जाएगा रेड वाली लाइन यानी एमसी is less than black यानी एसी, तो जब एमसी एसी से कम होता है तब बेचारा एसी कम हो रहा होता है, यानी वैल्यू कम हो रही होती है। ये कहना चाहता है एमसी, कहता है जब मैं तुझसे नीचे हूं तो एसी को गिरना पड़ेगा, तो एसी गिर रहा है, तो when MC is less than AC, AC falls, ये निशान मैंने लगा दिया। फिर कहता है एमसी अगर मैं तुझसे ऊपर आ गया, देखो रेड वाली लाइन, ये वाली लाइन अब ऊपर है ब्लैक से, तो ये कहता है अगर मैं ऊपर आ गया तो तू बढ़ता रहेगा, आशीर्वाद है। तो तीसरा, when MC is more than AC, AC की वैल्यू बढ़ती रहेगी। These are three important relationship between MC and AC. और एक बात और, चौथा रिलेशन भी बन जाएगा कि एमसी और एसी दोनों को टीसी से कैलकुलेट कर सकते हैं। Both can be calculated with the help of TC. कैसे कर सकते हैं? एसी अगर करना है तो टीसी को डिवाइड करो आउटपुट से, अगर एमसी को कैलकुलेट करना है तो इट इज अगेन जैसे टीवीसी से करते थे, delta TC upon delta Q, थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा, उसको भी डिस्कस करूंगा मैं, ठीक है, दोनों को कर सकते हैं। नेक्स्ट, एमसी का क्या रिश्ता है एसी से, ये साबित करने के बाद एमसी का सीधा सीधा रिश्ता एवीसी से बताएंगे। चलो जी, एवीसी कर्व भी बेचारा यू शेप ही होता है, अलग से बना रहा हूं अभी तो, फिर एक साथ भी करेंगे। एमसी कर्व इसको भी सेम करता है, एमसी कर्व एवीसी कर्व को भी मिनिमम पॉइंट पे कट करता है और तीनों रिश्ते सेम आ जाएंगे। पहला, एमसी एसी कर्व को एवीसी कर्व को उसके मिनिमम पॉइंट पे कट करता है, तो when MC is equal to AVC then AVC is minimum. उसके बाद जब ये MC is less than AVC होता है तो एवीसी की वैल्यू फॉल करती है, और जैसे ही एमसी कर्व की वैल्यू बढ़ गई, इससे ऊपर हो गई, तो एवीसी कर्व की वैल्यू राइज कर रही है। So these are three important relationship. Fourth number का रिलेशनशिप, इन दोनों को टीवीसी की हेल्प से कैलकुलेट कर सकते हैं। दोनों का लिंक टीवीसी से भी है ना। एवीसी क्या बोलता है, मैं टीवीसी अपॉन आउटपुट हूँ। एमसी क्या बोलता है, अच्छा मैं delta TVC upon delta output हूँ, या TVC N minus TVC N minus one वो हूँ मैं। और इसलिए नहीं एक्सप्लेन किया मैंने इसको क्योंकि डिट्टो यही एक्सप्लेनेशन देनी है, बस जहां जहां एसी लिखा है इसमें उसके जगह तुम एवीसी लिखना, डिट्टो सेम बनेगा, ठीक है। अच्छा सर आपने बता दिया एसी का क्या टाका है एमसी से और एवीसी का क्या टाका है एमसी से, अगर ये तीनों एक साथ आ जाएं तो कैसे दिखाई देंगे? तो भैया एक बार तीनों एक साथ आ जाएं तो तीनों को देख लो कैसे दिखाई देंगे। ये मान लो तीनों कर्व बना रहा हूं एक साथ। सबसे पहले बनाया मैंने ये एसी, ठीक है, ताकि बुरा ना लगे। फिर एवीसी गैप चेक करते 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 बनाना है, ठीक है ना। इन दोनों के बीच का गैप धीरे धीरे कम होना चाहिए ना। कुछ लोग देखो इसको ऐसे बना देते हैं, ये एसी ये एवीसी, गलत है। ये गैप ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। गैप का बहुत फंडा है यहाँ पर। अब एमसी कर्व बनेगा, एमसी कर्व इन दोनों कर्व को मिनिमम पॉइंट पे कट करके जाता है। तो देखो इसका मिनिमम पॉइंट मैंने ये मान लिया, इसका ये मान लिया। तो MC curve cuts both AC curve and AVC curve at their minimum point, ठीक है। ये डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तीनों के रिश्ते एक साथ हो गए। अब एमसी का टाका, एमसी कहता है मैं TVC N minus TVC N minus one भी तो हूं, तो टीवीसी के साथ मेरा क्या रिश्ता है वो भी दिखा दो। तो टीवीसी तो ऐसा सा होता है, एमसी कैसा होता है? एमसी कहता है टीवीसी पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है यहां तक, पेन चेंज कर लेते हैं। यहाँ तक टीवीसी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, उसके बाद टीवीसी, सॉरी यहाँ तक टीवीसी डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, उसके बाद टीवीसी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। इस पॉइंट को ई मार्क कर लो। एमसी कहता है मैं इससे रिश्ता कैसे निभाऊंगा, ऐसे ऐसे ऐसे, यानी क्या, इसमें यह दिखाई दिया कि जब टीवीसी डिक्रीजिंग रेट से डिक्रीज इंक्रीज हो रहा है तब एमसी की एमसी की वैल्यू फॉल हो रही है, और जब TVC stops increasing at decreasing rate then MC becomes minimum, and when TVC increases at increasing rate then MC starts rising. तो ये तीन रिलेशन हो गए, चौथा इन दोनों को एक दूसरे से कैलकुलेट किया जा सकता है, तो चार रिलेशनशिप इनके बीच में भी हो गए। सेम अगर टी टीसी और एमसी के बीच में रिश्ता आया तो कैसा बनेगा, तो देखो जी ये टीसी एमसी कहता है बिल्कुल सेम रिलेशन बनेगा ऐसा, ये टीसी ये एमसी बिल्कुल सेम रिलेशन बनेगा। जब एमसी फॉल हो रहा है तो टीवीसी इंक्रीज हो रहा है डिक्रीजिंग रेट से, जब एमसी नेगेटिव हो गया तो TC stops increasing at decreasing rate, जब एमसी राइज हो गया, राइज हो रहा है मतलब तो टीसी इंक्रीज हो रहा है इंक्रीजिंग रेट से। So these are the diagrams of relationship between these things. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, आप अपनी जो भी बुक वगैरह रेफर कर रहे हो नोट्स आपको मिल जाएंगे हर तरीके से, इसका एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी। आप इनका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें, ये जरूर लेना था स्क्रीनशॉट, ये भी, ये भी। तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट चैप्टर खत्म होने के कगार पे है। अब वो लिमिटेड चीजें मुझे बतानी है जो बताना बहुत जरूरी है। देखिए एमसी का फॉर्मूला टीसी के साथ भी लिखा जा सकता है, जैसे टीवीसी के साथ लिखा जाता है TC N minus TC N minus one. और दोस्तों टीसी का फॉर्मूला होता है टीएफसी प्लस टीवीसी, इधर क्योंकि एन लगाया है तो मैं भी यहां पर एन ऐड कर दूं, और इसकी हेल्प से पता लगता है it is TFC plus TVC. ये एन माइनस वन पर था तो ये दोनों भी एन माइनस वन पर होंगे, ये ब्रैकेट में डाल दिया मैंने इनको, यहां से माइनस का साइन नोट कर लिया, ठीक है। तो एमसी का फॉर्मूला ही डिराइव कर रहा हूं कुछ ही तरीके से। देखो TFC N plus TVC N मैंने सेम लिखा, माइनस ब्रैकेट ओपन की तो टीएफसी एन माइनस वन, और ये प्लस का साइन माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा क्योंकि ये माइनस का है, तो टीवीसी एन माइनस वन। अब यहां पर देखो आपको पता है कि टीएफसी एन हो और एन माइनस वन, यानी टीएफसी किसी भी नंबर पे लिखा हो सेम वैल्यू लिखी होगी। यहाँ टेन लिखा है, यहाँ माइनस टेन हो जाएगा क्योंकि ये माइनस का साइन है ना, तो ये एक दूसरे से कैंसिल हो सकते हैं। टीएफसी की वैल्यू बिल्कुल एक दूसरे से कैंसिल हो गई। टीवीसी अलग अलग वैल्यूज होती हैं तो ये बच गई है, यहाँ बच गया TVC N minus TVC N minus one. तो ये एमसी का फॉर्मूला ऐसे डिराइव हुआ, असली फॉर्मूला टीसी से होता है और फिर एमसी से भी हो गया। तो गाइस अब क्या बताना जरूरी है कि ये पूरा चैप्टर तो पढ़ लिया सर, इंपॉर्टेंट क्या है इस चैप्टर में, जो मुद्दा है बताओ, ये तो छोड़ना ही नहीं है। तो नंबर वन पे fix cost versus variable cost मत छोड़ना बिल्कुल भी, ठीक है। नंबर टू पे सारे के सारे कर्व्स की शेप तुम्हें पता होनी चाहिए।
नंबर थ्री पे इन सब के बीच में रिलेशनशिप क्या है वो पता होना चाहिए, ठीक है। नंबर फोर पे कॉस्ट वाले चैप्टर में क्योंकि सात लोग हैं, तीन टी फैमिली से, तीन ए फैमिली से, एक मार्जिनल कॉस्ट, इनके फॉर्मूले के साथ न्यूमेरिकल क्वेश्चन आने के बड़े चांसेस होते हैं। तो क्वेश्चन छोटा भी बन सकता है, बड़ा भी बन सकता है। एक इंपॉर्टेंट बात बतानी जरूरी है गाइस, जितनी भी हमने इस चैप्टर के अंदर कॉस्ट पढ़ी है ये सब शॉर्ट रन कॉस्ट होती हैं। शॉर्ट रन कॉस्ट का चैप्टर पूरा पढ़ा है। शॉर्ट रन कौन सा टाइम होता है प्रोडक्शन फंक्शन में बता चुका था, वो टाइम जहां पर कम से कम एक फैक्टर फिक्स्ड तो होता ही होता है, ठीक है। तो कंटिन्यूएशन में चल रहे हैं, पहले प्रोडक्शन फंक्शन मैंने बताया, फिर अब ये कॉस्ट वाला चैप्टर आ गया, कॉस्ट के बाद रेवेन्यू वाला चैप्टर कराऊंगा। रेवेन्यू वाला चैप्टर छोटा होगा और जल्दी खत्म हो जाएगा क्योंकि बहुत कुछ तो डिलीट हो गया उस चैप्टर में से भी, वो भी अच्छे से बताऊंगा जब चैप्टर कराऊंगा। तो कॉस्ट में हाल फिलहाल इतना ही है, कुछ डिलीट वगैरह वर्जन वगैरह था नहीं, जितना था उस हिसाब से मैंने ओके रिपोर्ट करा दिया है। तो इस को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you.